शायद आज का डेटा देखकर आपके भी दिमाग में आए कि यदि आपने अभी तक Mutual Fund में Investment नहीं किया है, चाहे वो एसआईपी के थ्रू हो या फिर लमसम Investment हो, और खासकर यदि लमसम Investment करना है, जो डेटा मैं आपको दिखा रहा हूं आज ये है एसआईपी का डेटा। इसके पहले मैं सेम कैटेगरी के फंड्स के डेटा आपको लमसम का दिखा चुका हूं, जो कि एक सेक्टोरल फंड है, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है। क्यों है ये डेटा? क्योंकि मैक्सिमम लोग Property में कभी ना कभी Investment करते ही हैं और खासकर वन टाइम Investment होता है। लेकिन एसआईपी का डेटा इसलिए दिखाना जरूरी था, बहुत से लोगों के पास इकट्ठा पैसा नहीं होता है, 10 लाख, 20 लाख, 12 लाख, 15 लाख कि हम एक साथ प्लॉट ले लें, और कई बार किसी कंडीशन में हमें लोन भी नहीं मिल पाता है। तब उस केस में क्या करेंगे, तो Property तो हम खरीद नहीं सकते। 5 लाख का मेरे पास अगर 1 लाख रुपए पड़े हैं और मेरे पास कोई प्रबंध नहीं हो पा रहा, तो मैं कैसे 10 लाख का प्लॉट खरीद लूंगा? नहीं खरीद पाऊंगा ना। लेकिन this is the beauty of mutual fund SIP। यदि आपके पास 5,000 रुपये महीने के हैं, 500 रुपये महीने के हैं, 10,000 रुपये महीने के हैं, आप Investment करके बहुत अच्छी वेल्थ कंपाउंड कर सकते हो। और कई बार बाकी के Investment से जो कि वन टाइम Investment होते हैं उससे ज़्यादा वेल्थ बना सकते हो, क्योंकि यदि आप Property खरीद रहे हो, वन टाइम Investment कर रहे हो, तो जरूरी नहीं कि आपकी Property हमेशा अ, किसी फिक्स्ड टाइम पीरियड में इतने रिटर्न दे देगी बनाकर। कई बार 5-5 10-10 साल भी Property के रेट उस रिटर्न से नहीं बढ़ते हैं जो कि बढ़ने चाहिए, और कई बार बहुत शॉर्ट टर्म में भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो ये डिपेंड करता है और हमेशा हर Property के साथ ऐसा नहीं होता है। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ऐसा 13 इंफ्रास्ट्रक्चर के फंड हैं जो कि लास्ट वाला फंड पहले देखेंगे, यानी कि जिसने सबसे कम रिटर्न बनाकर दिए हैं। यहाँ पर Investment जो स्टार्ट किया गया है वो 17 फरवरी 2014 को किया गया और कंटिन्यू किया गया है 19 फरवरी 2024 तक। 10 साल का टाइम फ्रेम होता है। 10,000 रुपये महीने के एसआईपी है, 10 साल तक कंटिन्यू की हमारे जेब से जाएंगे 12 लाख रुपए, और वो एक बार में नहीं जा रहे हैं, वो जा रहे हैं 10 साल के अंदर 10,000 रुपये महीने की इंस्टॉलमेंट ईएमआई दे रहे हैं हम, जो कि आप खरीदते हो ना बहुत सारी चीजें ईएमआई पर। आजकल तो आईफोन ईएमआई पर मिल रहा है, लेकिन मुझे क्यों जरूरत है आईफोन ईएमआई पर लेने की? यदि मेरे पास पैसे होंगे तब मैं खरीदूंगा, नहीं तो मैं नहीं खरीदूंगा। इस वाली स्ट्रेटजी को फॉलो कीजिए, नहीं तो आपका financial मैनेजमेंट कोई सुधार नहीं सकता है। हाँ, यदि आपके पास पैसे हैं, आप मैनेज कर सकते हो तो खरीदो भाई, मेरे कहने से क्या होता है, ठीक है। लेकिन मुझे लगता है कि यदि आपके पास इतने ज़्यादा पैसे नहीं है कि आप एक आईफोन को कम से कम 3 बार ना खरीद पाओ और कैश में नहीं खरीद रहे हो, तो ईएमआई पर नहीं खरीदना चाहिए, ठीक है। 13 नंबर की जो स्कीम है, यहाँ पर आपको डेटा क्या देखने को मिलेगा, एक्सआईआरआर के रिटर्न देखने को मिलेंगे। 12 लाख रुपए Investment तो होगा 10,000 के एसआईपी के हिसाब से, लेकिन 12 लाख का जो वैल्यू बनी है 10 साल में वो कितनी बनी है वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे लास्ट का जो फंड है वो है HDFC infrastructure fund, जिसने कि एक्सआईआर के रिटर्न बनाकर दिए 17.24% के, और 10 यानी कि 12 लाख के उनतीस लाख अड़सठ हजार ग्यारह रुपए लगभग बन गए हैं, ठीक है, इस 10 साल में। नंबर सेकंड लास्ट पर जो है Aditya Birla Sun Life infra fund है, 17.87% के रिटर्न निकाल कर दिए हैं, 30,70,738 इसने बना दिए हैं। इसके बाद है कैनरा रोबेको इंफ्रा फंड, इसने रिटर्न निकाल कर दिए हैं एक्सआईआरआर के 18.56% के, ये रिटर्न कम नहीं है। लास्ट की स्कीम भी देखें 17.24% के रिटर्न कम नहीं होते हैं। यदि कोई Mutual Fund आपको लॉन्ग टर्म में 15% से ऊपर के रिटर्न बनाकर दे रहा है ना, बहुत शानदार रिटर्न है।
You should be stay with that fund, continue रखो इस प्रकार के फंड को, लॉन्ग टर्म में कंटिन्यू रखो। बीच बीच में गोते खिलाएगा, झटके लगेंगे, लेकिन यदि झटके और गोते खाने की आपको आदत पड़ गई तो आप, आप पैसा बना लोगे, ठीक है। इसके बाद देखिए H S B C infra fund अठारह दशमलव तिरासी परसेंट के रिटर्न बनाकर दिए हैं, जो कि नीचे से चौथे पायदान पर है। अब टॉप के फंड तक पहुंचते पहुंचते तो बहुत शानदार रिटर्न आपको मिलने वाले हैं। तो अठारह दशमलव तिरासी परसेंट से बत्तीस लाख चौंतीस हजार सात सौ पचास रुपये बन गए आपके। बारह लाख रुपए आपने दस साल में Investment किया, दस हजार रुपए की महीने की किस्त के दे देकर Investment किया है। इसके बाद आता है Kotak infra and economic reform fund, उन्नीस दशमलव छियासी परसेंट के रिटर्न निकाल कर दिए एसआईपी के केस में, तैंतीस लाख छियालीस हजार और जी तीन सौ दो रुपए बना दिए हैं इसने। इसके बाद बंधन इंफ्रास्ट्रक्चर फंड उन्नीस दशमलव उनचास परसेंट के एक्स I R R के रिटर्न है, तैंतीस लाख पचास हजार छह सौ चौबीस रुपए बन गए हैं आपके बारह लाख रुपए के। यहां पर इस बात पर मैं क्यों जोड़ दे रहा हूं कि आपने मंथली ईएमआई दी है, क्योंकि ईएमआई न्यू जनरेशन में यदि आप देखते हैं, छोटी सी छोटी चीज ईएमआई पर खरीदने को तैयार है, और ऊपर से आर्ग्यूमेंट भी आपके साथ कर लेंगे, डिबेट कर लेंगे वो, अरे नो कॉस्ट ईएमआई है, कुछ पैसे थोड़ा देने पड़ रहे हैं, आज पचास हजार की चीज खरीदी है, हम छह महीने में पेमेंट कर देंगे। तो ये उनकी अंडरस्टैंडिंग पे मुझे दया आती है कि किस सोच में किधर जा रहे हैं भाई ये लोग। पहले जमाने में एक रुपया भी किसी पर, मतलब किसी का उन पर उधार ना रह जाए, ये सोचते थे वो। यदि कोई व्यक्ति अपने अंतिम क्षणों में है तो पहले वो सोचेगा कि किसी पड़ोसी का, किसी भी व्यक्ति का उस पर कुछ पैसा उधार ना रह गया हो, किसी प्रकार की उधारी ना रह गई हो। अपने जीवन में अपने जीते जी सारी उधारी समाप्त कर दो। आपने आज ईएमआई बंधवा ली, किसी और को पता नहीं है, कल को हो गया राम नाम सत्य है, कौन निपटाएगा उसको? वो तो आपके घर वालों को, बाकी लोगों को परेशान करेंगे, उनके पास तो सब डेटा होता है। तो जब तक जरूरत ना पड़े और जब तक बिल्कुल ऐसी इमरजेंसी की चीज ना हो कि हाँ ठीक है मुझे जरूरत है इसकी, बहुत जरूरत है, ले लो भाई, कोई दिक्कत नहीं है। उसका प्लान भी आप रखो, अपने घर वालों को बता के रखो। लेकिन एकदम से कोई भी चीज लॉन्च हुई, नया आईफोन हो गया, नई बाइक आ गई, तो क्या इतनी जल्दी पड़ी है आपको? कुछ लोगों को शायद मेरी बात सही लगती है, इसलिए मैं ये चीज़ें बोल देता हूँ। जिन लोगों को सही लगती है वो प्लीज़ मान लें, जिन लोगों को सही नहीं लगती है वो एक कान से सुन के दूसरे कान से निकाल दें, इसलिए दो कान दिए होते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए बंधन इंफ्रा फंड उन्नीस दशमलव उनचास, तैंतीस लाख पचास हजार छह सौ चौबीस, ये बना, बता दिया था मैंने शायद। इसके बाद है टाटा इंफ्रा फंड बीस दशमलव जीरो आठ परसेंट के एक्स I R के रिटर्न है, चौंतीस लाख उनसठ हजार दो सौ सत्रह रुपये बना दिए हैं। एस बी आई इंफ्रा फंड बीस दशमलव चौवालीस परसेंट के एक्स I R के रिटर्न पैंतीस लाख सत्ताईस हजार एक सौ पचास रुपये बना दिए हैं, तो कम बनाए हैं। इसके बाद bank of India manufacturing and infra fund बीस दशमलव सैंतालीस परसेंट के एक्स I R के रिटर्न है और जी इसने बनाए आपके पैंतीस लाख बत्तीस हजार नौ सौ छियासी रुपए। इसके बाद Nippon India power and infra fund इक्कीस दशमलव पच्चीस परसेंट के एक्स I R के रिटर्न है, छत्तीस लाख छियासी हजार तीन सौ सत्तावन रुपये बनाए। इन्वेस्को इंडिया इंफ्रा फंड इक्कीस दशमलव इकतीस परसेंट के रिटर्न है, बहुत अच्छे, बहुत शानदार रिटर्न है। जो फंड आपको पता है अट्ठारह परसेंट से ऊपर के रिटर्न दे रहे हैं वो तो अल्टीमेट है, ठीक है, वो तो बहुत ही शानदार फंड है। तो इन्वेस्को ने बनाकर दिए हैं आपके छत्तीस लाख सत्तानवे हजार चार सौ अट्ठारह रुपया। इसके बाद second last fund of the category जिसने कि मतलब पायदान से नंबर दो पर है, लेकिन जो नंबर वन का फंड है उसने तो अलग ही रिटर्न बनाकर दिए हैं। अब मैं किसी को नहीं बोलूंगा कि आप नंबर वन में Investment करो, क्योंकि नंबर वन पोजीशन को बनाए रखना, कंटिन्यू करना बड़ा मुश्किल है भाई। किसी भी कैटेगरी में, किसी भी पायदान पर नंबर वन पहुंचना, बनना बहुत आसान हो सकता है कई बार कुछ लोगों के लिए, लेकिन उसको कैरी फॉरवर्ड करना, सदियों तक उसी पोजीशन पर बने रहना बड़ा मुश्किल है। यदि कोई बने रहता है तो वो अलग ही दुनिया से है, मतलब ठीक है, उस पर आशीर्वाद अलग ही है, चाहे कोई व्यक्ति हो या फिर Mutual Fund की बात करें। तो आईसीआईसीआई प्रू सेकंड नंबर पर है, इक्कीस दशमलव पिचासी परसेंट के रिटर्न निकाल कर दिए हैं, अड़तीस लाख सात हजार एक सौ अट्ठासी रुपए बना दिए हैं आपके, जो बारह हजार दस हजार रुपए के S I P for ten years आपकी कंटिन्यू हुई है, ठीक है। नंबर वन का आपका फंड है क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, छब्बीस दशमलव साठ परसेंट के एक्स I R के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। नंबर सेकंड ने कितने दिए थे? इक्कीस दशमलव पिचासी। नंबर वन ने कितने के दिए हैं? छब्बीस दशमलव साठ। डिफरेंस देखिए, difference between first and second position कितना भयंकर डिफरेंस है, ठीक है। पांच परसेंट का ऑलमोस्ट डिफरेंस यहां पर नजर आ रहा है, और पांच परसेंट तो बहुत रिटर्न होता है, पांच परसेंट के तुम्हारे क्या है, तो इसलिए मैं बोल रहा था कि नंबर वन को भले ही आप कंसीडर ना करो, लेकिन बहुत से लोगों ने नंबर वन में भी Investment किया होगा ना, तभी तो पैसे बने, तभी तो फंड लॉन्च हुआ, तभी तो इतना एयूएम एसेट अंडर मैनेजमेंट है उसका, ठीक है। तो नंबर वन क्वांट इंफ्रा ने बना के दिए छब्बीस दशमलव साठ परसेंट के रिटर्न के हिसाब से उनचास लाख चौबीस हजार आठ सौ इक्यावन रुपए। और जब मैंने आपके साथ लमसम का डेटा शेयर किया था तो वहां पर भी क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर नंबर वन पर ही था, उसने लगभग एक करोड़ रुपए बना दिए थे। जिसने वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाकर आप देख सकते हो, उससे भी आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा। तो ये डेटा मैं क्यों शेयर कर रहा हूं आपके साथ?
जब बैंक आपको एफडी पर ब्याज दे रही है मान लीजिए सात परसेंट का, तो कम से कम वो नौ परसेंट का कहीं ना कहीं से कमा रही होगी, तभी आपको सात परसेंट पर लोन दे पाएगी, नहीं तो देगी नहीं। जिस प्रकार से कुछ लोगों को होम लोन देती है, पर्सनल लोन तो और भी महंगे होते हैं, एजुकेशन लोन है और बाकी तरह तरह के लोन आते हैं। तो सीधी सिंपल समझने वाली बात यह है, Investment तो करना चाहिए यदि आपको समझ में आता है तो। यदि अभी तक शुरुआत नहीं कर पाया तो शुरुआत की, और इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं कल फिर एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।